Haryana police के फॉर्म दोबारा से रीओपन हो चुके हैं, दोबारा से इसके फॉर्म भरे जाएंगे। और आज हम हरियाणा जीके के टॉप थर्टी ऐसे क्वेश्चन करने वाले हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप सभी को पता है हरियाणा जीके का आपके एग्जाम में 25% तक वेटेज होता है। तो यहाँ पे सभी के सभी प्रश्न एमसीक्यू में है, तो आप चाहो तो अपना टेस्ट भी लगा सकते हो और लास्ट में कमेंट जरूर करना कि आपका स्कोर कितना है। पहला प्रश्न है, हरियाणा का राजकीय पशु कौन सा है? बहुत ही आसान प्रश्न है, शुरू के तीन चार प्रश्न आसान है, उसके बाद धीरे धीरे हमने इस क्वेश्चंस का लेवल बढ़ाया है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए काला हिरण। क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने, हरियाणा का राजकीय पक्षी कौन सा है? हरियाणा का राजकीय पक्षी कौन सा है? राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन सी काला तितर। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने स्क्रीन पर, पलवल जिला किस वर्ष बना था? बहुत ही आसान प्रश्न है और कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है। तो इस प्रश्न का जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन सी दिया है सन 2008, उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने, रॉक गार्डन कहां स्थित है? रॉक गार्डन कहां पर स्थित है? राइट आंसर ऑप्शन बी होगा इसका चंडीगढ़। चंडीगढ़ में रॉक गार्डन स्थित है। इस नए साल में इंडिया का number one online education platform Unacademy आपके लिए लेकर आ रहा है एजुकेशन प्लेटफॉर्म, जिस पे आपको मिल सकती है मौका ढेर सारे लाइव क्लासेस, क्विजेस और टेस्ट में हिस्सा लेने का। एसएससी, सीजीएल और सीएचएसएल 2020-21 की तैयारी कर रहे स्टूडेंट के लिए आ रहा है सशक्त बैच, जो कि इंडिया के टॉप एजुकेटर द्वारा हिंदी में कंडक्ट किया जाएगा। इस बैच में एसएससी, सीजीएल और सीएचएसएल के हर सब्जेक्ट को कवर किया जाएगा। वरुण अवस्थी सर, रानी सिंह मैम और अभिनय शर्मा सर जैसे टॉप एजुकेटर एसएससी, सीजीएल और सीएचएसएल के स्टूडेंट के लिए लेकर आ रहे हैं एग्जाम क्रैकर बैच, जिसमें आपको मिलेंगे लाइव क्लासेस और फ्री डाउट क्लियरिंग। पिछली बार के धमाकेदार रिस्पांस के बाद एक बार फिर आ रहा है ब्रह्मास्त्र बैच आपके एसएससी, रेलवेज और बैंकिंग की तैयारी को और भी मजबूत बनाने के लिए। इन बैचेस के अलावा आप एनरोल कर सकते हैं अनअकैडमी के और भी स्पेशल बैचेस में, जो कि एसएससी, सीजीएल, सीएचएसएल और आईबी जैसे एग्जाम की आपकी तैयारी को बना देंगे और भी आसान। स्टूडेंट से लगातार मिल रहे सपोर्ट्स के चलते अनअकैडमी प्लस सब्सक्रिप्शन के प्राइस हाइक की डेट बढ़ा दी गई है। हमारे चैनल का नाम भी है और इन बैचेस का लिंक और मेरे रेफरल कोड का ऑप्शन बी उन्नीस सौ बावन में। क्वेश्चन नंबर सिक्स, चंडीगढ़ का नाम किस भारतीय देवी के नाम से निकाला है? चंडीगढ़ का नाम या फिर यूं कहें कि चंडीगढ़ का नाम किस भारतीय देवी के नाम के ऊपर रखा गया है? तो यहां पर जिन्होंने भी ऑप्शन ए आंसर दिया है चंडी देवी, उनका राइट आंसर है। Question number seven, Rajiv Gandhi Chandigarh technology park का उद्घाटन किस वर्ष किया गया था?
Correct answer होगा इसका ऑप्शन डी सन 2005 में। क्वेश्चन नंबर आठ, चंडीगढ़ का प्रथम वास्तुकार अल्बर्ट मेयर का संबंध किस देश से है? देखिए चंडीगढ़ की जो स्थापना की थी, जो वास्तुकार थे, मुख्य वास्तुकार वो थे ली कार्बुजियर जो कि फ्रांस से थे, और इनके अलावा और दो तीन वास्तुकार थे जो कि चंडीगढ़ के योगदान में महत्वपूर्ण योगदान दिया था, जिसमें एक अल्बर्ट मेयर प्रमुख है। यह किस देश से है यह आपसे पूछा है, तो राइट आंसर होगा इसका option B America. Question number nine आपके सामने स्क्रीन पर, जल्दी से आंसर दीजिएगा। शिक्षा विभाग किसके पास है? शिक्षा विभाग किसके पास है? करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा कंवरपाल गुर्जर। क्वेश्चन नंबर दस, कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय किसके पास है? तो कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय है जेपी दलाल के पास। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, ज्ञानचंद गुप्ता निम्न में से किस सीट से विधायक हैं? ज्ञानचंद गुप्ता किस सीट से विधायक हैं? तो करेक्ट आंसर होगा option A Panchkula. Question number twelve, वर्तमान में चौदहवीं विधानसभा के डिप्टी स्पीकर कौन हैं? वर्तमान में चौदहवीं विधानसभा के डिप्टी स्पीकर कौन हैं? करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होगा Ranveer Singh Gangwa, option B. Question number तेरह आपके सामने स्क्रीन पर, रणवीर सिंह गंगवा का संबंध हरियाणा के किस जिले से है? रणवीर सिंह गंगवा का संबंध हरियाणा के किस जिले से है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी होगा इसका Hisar, option C. Question number चौदह, सबसे लंबे समय तक हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन थे? सबसे लंबे समय तक हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन थे? राइट आंसर होगा option C Bansi Lal, option C correct answer होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके सामने, श्री राजकुमार कश्यप का संबंध किस पार्टी से है? राइट आंसर इस प्रश्न का ऑप्शन बी होगा इनेलो। क्वेश्चन नंबर सोलह आपके सामने, हरियाणा से हिसार के राज्यसभा सांसद कौन हैं? यानी कि हिसार से राज्यसभा सांसद आपको बताना है। तो जिन्होंने भी इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन सी दिया है श्री सुभाष चंद्रा, उनका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सत्रह आपके सामने स्क्रीन पर, हरियाणा की राज्यसभा सीट कितनी है? हरियाणा की राज्यसभा सीट कितनी है?
Correct answer option B होगा पांच। और लोकसभा सीटें कितनी हैं? तो दस हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है, कुलदीप शर्मा हरियाणा के विधानसभा अध्यक्ष किस वर्ष बने थे? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी सन दो हज़ार ग्यारह में। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपके सामने, नारायणगढ़ किस जिले से विधानसभा सीट है? नारायणगढ़ किस जिले से विधानसभा सीट है? तो करेक्ट आंसर होगा option A Ambala. Question number twenty है, हरियाणा विधानसभा में कितनी सीटें आरक्षित हैं? हरियाणा विधानसभा में कितनी सीटें आरक्षित हैं? बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी सत्रह सीटें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन आपके सामने स्क्रीन पर, जनसंख्या के अनुसार हरियाणा की सबसे बड़ी विधानसभा सीट कौन सी है? जनसंख्या के अनुसार हरियाणा की सबसे बड़ी विधानसभा सीट कौन सी है? ऑप्शन ए जिन्होंने आंसर दिया है फरीदाबाद, उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर आपके सामने है बाईस, जनसंख्या के अनुसार हरियाणा की सबसे छोटी विधानसभा सीट कौन सी है? राइट आंसर होगा इसका option B Narnaul, option B correct होगा। क्वेश्चन नंबर तेईस आपके सामने, हरियाणा विधानसभा में सबसे युवा एमएलए कौन है? हरियाणा विधानसभा में सबसे युवा एमएलए कौन है? बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option B Dushyant Chautala. Question number चौबीस, हरियाणा के सत्रहवें राज्यपाल कौन है? हरियाणा के सत्रहवें राज्यपाल कौन है? सही देव होगा इसका option A Satyadev Narayan Arya. Question number twenty five आपके सामने, वर्तमान में हरियाणा में कितने जिले हैं? Very very important and easy question. Correct answer option C होगा बाईस जिले हैं। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, अरावली का गोल्फ मैदान किस जिले में बना है? बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option A Faridabad. Question number twenty seven आपके सामने, पानीपत के बाहोली में कौन सा कारखाना लगा है? पानीपत के बाहोली में कौन सा कारखाना है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए तेल शोधक कारखाना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, इमलोटा भिवानी जिले में फाल्गुन मास में किस देवता का भारी मेला लगता है?
प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी श्री हनुमान जी का। क्वेश्चन नंबर 29 है आपके सामने, होली से 15 दिन पूर्व कौन सा नृत्य किया जाता है? होली से 15 दिन पूर्व नृत्य किया जाता है फाग नृत्य। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 30 और आज का लास्ट क्वेश्चन है, खिलाफत आंदोलन का हरियाणा में विरोध कैसे हुआ? खिलाफत आंदोलन का हरियाणा में विरोध, स्कूल, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा, स्कूलों में पढ़ना छोड़कर, सरकारी पदक लौटाकर और खिलाफत।